साल 2023 का पहला Surya Grahan 20 अप्रैल 2023 दिन गुरुवार को लगने वाला है। वैज्ञानिक नजरिए से Surya Grahan एक खगोलीय घटना है, लेकिन धार्मिक दृष्टि से ग्रहण की घटना को शुभ नहीं माना जाता। इस साल का पहला Surya Grahan 20 अप्रैल को सुबह सात बजकर पांच मिनट से शुरू होकर दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट पर समाप्त होगा। Surya Grahan लगने के कुछ घंटे पहले से सूतक लग जाते हैं। इस साल का Surya Grahan भारत में नहीं दिखाई देगा, जिसकी वजह से लोगों के मन में ये सवाल उठ रहे हैं कि भारत में Surya Grahan लगेगा या नहीं, या सूतक काल यहाँ होगा या नहीं। Surya Grahan का सूतक काल 12 घंटे पहले से ही लग जाता है। शास्त्रों के अनुसार जहां Surya Grahan नहीं लगता वहां इसका महत्व भी नहीं होता। ऐसे में भारत में इसके सूतक काल का भी कोई महत्व नहीं है, इसलिए भारत में सूतक काल नहीं लगेगा। वैसे आपको बता दें कि सूतक काल में क्या करना चाहिए और क्या नहीं। Surya Grahan का सूतक काल भारत में मान्य नहीं होगा, फिर भी एहतियात के तौर पर नियमों का पालन करना जरूरी होता है। सूतक काल के दौरान आप अपने इष्ट देव के नाम का जप कर सकते हैं। सूतक काल में गर्भवती महिलाओं को बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलना चाहिए और सुई, कैंची, चाकू इन सब चीजों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। सूतक काल के समय सोना बिल्कुल भी नहीं चाहिए। Surya Grahan का कुछ राशियों पर शुभ प्रभाव पड़ने वाला है, चलिए जानते हैं वे कौन सी राशियां हैं। वृष राशि। वृष राशि के जातकों पर इस Surya Grahan का शुभ प्रभाव देखने को मिलेगा। Surya Grahan के सकारात्मक प्रभाव से वृष राशि के जातकों को धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। वहीं यदि आप काफी समय से नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो उसमें आप जरूर सफल होंगे। मिथुन राशि। Surya Grahan के सकारात्मक प्रभाव आपको अचानक से धन लाभ देकर जाएंगे। आपका पुराना फंसा हुआ पैसा भी मिल सकता है। इसके अलावा यदि आप किसी कोर्ट कचहरी के मामले में फंसे हुए हैं तो आपको जल्द ही राहत मिलने वाली है। धनु राशि। धनु राशि वालों के लिए साल का पहला Surya Grahan शुभ होगा। इसके प्रभाव से धनु राशि के जातकों को भाग्य का पूरा सहयोग मिलेगा। धन लाभ के कई अवसर प्राप्त होंगे। साथ ही बिजनेस में मुनाफा होने की संभावना है। इस दौरान आपको वैवाहिक और पारिवारिक जीवन से बेहद ही खुशियां मिलने वाली हैं।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल Jeevanjali को सब्सक्राइब करें।